गुड मॉर्निंग एंड jaihind. आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं ghatanachakra के क्वेश्चंस करने। तो आज हम लोग virus चैप्टर को हमने लिया है, जिसमें virus चैप्टर का ghatanachakra का जो क्वेश्चन है tgt pgt के लिए, उसको हम लोग करेंगे। पहला क्वेश्चन है, एक virus में विषाणु में पाया जाता है। अ virus कंटेन्स, मतलब एक virus में क्या पाया जाता है? केवल डीएनए होता है। गुड इवनिंग एंड jaihind. आज से हम लोग ghatanachakra के क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, जिसमें पहला टॉपिक हमने लिया है विषाणु, जो कि tgt pgt इन सब एग्जाम्स के लिए, जिसमें बायोलॉजी क्वेश्चंस, बायोलॉजी से क्वेश्चंस आते हैं, उसमें हेल्पफुल होगा, उसकी प्रैक्टिस हम लोग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग पहला क्वेश्चन। एक virus में पाया जाता है, virus में क्या पाया जाता है? अ virus कंटेन्स, केवल डीएनए होता है, केवल आरएनए होता है, केवल protein होता है, protein और न्यूक्लिक अम्ल होता है। DNA only, protein only, RNA only, protein and nucleic acid. तो इसमें सभी लोग जानते हैं protein और nucleic acid दोनों पाया जाता है, protein और न्यूक्लिक अम्ल दोनों virus में होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसका जेनेटिक पदार्थ आरएनए होता है? मतलब RNA is a as a genetic material is found in which of the following. इसमें से क्या है जिसमें कि आरएनए जेनेटिक मटेरियल के रूप में पाया जाता है? देखते हैं option, Plasmodium, Plasmodium, HIV, staph, staphylococcus, bacteriophage. तो इसका आंसर होगा HIV. HIV जेनेटिक पदार्थ के रूप में केवल आरएनए HIV में पाया जाता है। HIV एक रेट्रोवायरस है। कैसा virus है? एक रेट्रोवायरस है। एक रेट्रोवायरस है जिसका जेनेटिक पदार्थ एक सूत्री सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है, जबकि bacteriophage virus में जेनेटिक पदार्थ डीएनए और कभी-कभी आरएनए होता है। किसमें? bacteriophage में। bacteriophage में डीएनए भी हो सकता है और कभी-कभी आरएनए भी हो सकता है, जबकि इसमें ये HIV जो है रेट्रोवायरस है और इसमें सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। अगला क्वेश्चन, HIV virus है, क्या है? इसके पहले वाले क्वेश्चन के, अ, जो हम लोग डिटेल कर रहे थे उसमें इसका आंसर है HIV virus है, राइबो virus, डीऑक्सीवोरा virus, रेट्रोवायरस, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अभी हमने डिस्कस किया ये क्या है, रेट्रोवायरस। रेट्रोवायरस का मतलब इसका जो आरएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल आरएनए होगा, और आरएनए कैसा होगा, सिंगल स्टैंडर्ड होगा। ठीक है, अगला मॉन्टेनियर तथा गैलो को क्या प्राप्त करने का श्रेय जाता है? Montagnier and Gallo were credited credited for isolated isolating. किसको इन्होंने आइसोलेट किया था? तो इसकी खोज मतलब आइसोलेशन किसने किया था, मतलब किसका किया था इन्होंने? एड्स वायरस का, पोलियो वायरस, हेपेटाइटिस बी विषाणु, टी टू फेज। तो किसका किया था इन्होंने? एड्स वायरस की खोज इन्होंने की थी। इसका आंसर होगा एड्स वायरस, फर्स्ट ऑप्शन। अगला, निम्नलिखित में से कौन ना तो प्राकेंद्रक है प्रोकैरियोट्स और ना ही सुकेंद्रक मतलब यूकैरियोट। मतलब प्रोकैरियोटिक उसके फीचर्स नहीं है और ना ही यूकैरियोटिक फीचर। प्रोकैरियोट ना तो ये प्रोकैरियोट्स में आता है और ना ही यूकैरियोट्स में आता है। तो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में कौन नहीं आता है देखते हैं। नॉस्टॉक, नॉस्टॉक तो क्या है, एक एल्गी है। अब Nostoc, Saccharomyces, Chlamydomonas, fungus. Chlamydomonas क्या है, एक एल्गी है। और सैक्रोमाइसिस क्या है, फंग, फंगी है। तो इसमें कौन सा, ये सब क्या है, जो बीसीजी है, जो ब्लू ग्रीन एल्गी है जैसे नॉस्टॉक, ये प्रोकैरियोट्स में आते हैं। तो इसमें कौन सा ना तो ये प्रोकैरियोट है और ना ही यूकैरियोट्स है, ये और ये यूकैरियोट्स है। तो कौन सा, T M V, T M V क्या है, एक मोज़ेक वायरस है, टोबैको मोज़ेक वायरस। और ये क्या है, ना तो प्रोकैरियोट्स में रखा जाता है और ना ही ये यूकैरियोट्स के लक्षण इसमें आते हैं वायरस का। दूसरा, तीसरा क्वेश्चन हो गया। चौथा हमने देख लिया, मॉन्टेनियर, मॉन्टेनियर एंड गैलो को क्या प्राप्त करने का श्रेय है, एड्स वायरस, ये हमने देख लिया है। सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर जाते हैं। एक पादप विषाणु में साधारणतया होता है। A plant virus normally contains, plant virus में नॉर्मली क्या पाया जाता है? तो आरएनए, डीएनए दोनों प्रयुक्त में से कोई नहीं। तो नॉर्मली प्लांट वायरस में आरएनए होता है। जो प्लांट पर अटैक करते हैं, प्लांट वायरस होते हैं, वो क्या होते हैं, नॉर्मली इनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आरएनए होता है। टोबैको मोज़ेक वायरस एक सूत्री आरएनए वायरस है जिसे सजीवों की श्रेणी में नहीं रखा गया है। और एक पादप विषाणु में साधारण क्या होता है, आरएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल। जबकि जंतु जो कोशिकाएं होते हैं, एनिमल सेल होते हैं, उनमें आरएनए भी हो सकता है और डीएनए भी हो सकता है। किसमें? एनिमल सेल में। जबकि जो प्लांट सेल है, प्लांट वायरस है, सॉरी एनिमल वायरस, जो एनिमल वायरस है उसमें आरएनए और डीएनए दोनों हो सकता है, लेकिन जो प्लांट वायरस है उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा? आरएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल। बहुत कम ऐसे होते हैं प्लांट वायरस, जैसे कैलिमो वायरस, इसमें जेनेटिक, कैलिमो वायरस में जेनेटिक पदार्थ क्या होता है? डीएनए होता है। किसमें? कैलिमो वायरस में, कैलिमो वायरस में, कैलिमो वायरस में जेनेटिक मटेरियल जो है वो क्या होता है? डीएनए होता है। ठीक, इनमें से कौन से युगल एक विषाणु की रचना करते हैं? Which of the following pair constitute a virus? मतलब किनसे जो है वायरस बनता है, वायरस का बॉडी जो है वो किन किन चीज़ों का बना है। तो कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, स्टार्च एवं वसा, प्रोटीन एवं nucleic acid, लिपिड एवं protein. Carbohydrate and fat, starch and fat, protein and nucleic acid, lipid and protein. तो इसका आंसर होगा प्रोटीन एंड nucleic acid. इनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो nucleic acid होता है और जो कैप्सूल होता है वो कैप्सिड प्रोटीन के बने होते हैं। वायरॉइड्स केवल निम्न के द्वारा बनते हैं, मतलब वायरॉइड्स जो है किसके द्वारा बने होते हैं। वायरस, आ, अभी हमने देखा कि वायरस जो है प्रोटीन और nucleic acid का बना है। अब इसमें पूछा गया है कि वायरॉइड्स किसके बने होते हैं, are only made up of, किसके, केवल किसके बने होते हैं। ऑप्शन है प्रोटीन अणु के, protein molecule, starch molecule, RNA अणु, कार्बोहाइड्रेट अणु। तो वायरॉइड्स किसके बने होते हैं? आरएनए, सिर्फ और सिर्फ उनमें क्या होता है? आरएनए होता है। मतलब उनका जो कैप्सूल है, कैप्सूल उसमें नहीं होंगे। क्या होगा? वायरॉइड्स क्या है? आरएनए के एक सूक्ष्म रज्जु मतलब सूक्ष्म स्ट्रैंड से निर्मित होते हैं, जिनमें न्यूक्लियोप्रोटीन का आवरण नहीं होता। नॉर्मली क्या है कि एक न्यूक्लियोप्रोटीन होता है जिसको हम कैप्सूल कहते हैं, और इसके अंदर क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल होता है, वो आरएनए या डीएनए का होता है। ये एक वायरस का स्ट्रक्चर माना जाता है, होता है। तो इसमें डीएनए होगा, आरएनए होगा, या आरएनए में या डीएनए कोई भी हो सकता है, या दोनों हो सकता है। लेकिन, लेकिन वायरॉइड्स में क्या है कि ये जो है, ये जो कैप्सूल है, प्रोटीन है, ये है ही नहीं, सिर्फ क्या है? जेनेटिक मटेरियल है। और जेनेटिक मटेरियल भी किसका है? आरएनए का है। तो जिस, जो ऐसा वायरस जिनमें जेनेटिक मटेरियल सिर्फ आरएनए हो, मतलब सिर्फ और सिर्फ आरएनए का ही स्ट्रैंड हो, उसको कहते हैं वायरॉइड्स। वायरॉइड्स।
इनमें न्यूक्लियोप्रोटीन का आवरण, ये न्यूक्लियोप्रोटीन का आवरण नहीं होता। वर्ष 1971 में टीओ डाइनर ने, टी ओ डाइनर ने इसकी खोज की थी। T O Diener, D I E N E R, T O Diener ने इनकी खोज की थी। किसकी? वायरस की खोज किसने की थी? टी ओ डिनर ने। मतलब ये जो संक्रामक है, इन्फेक्शन फैलाते हैं, इनको हम वायरस कहते हैं, जिनमें से क्या होता है? आरएनए होता है। तो ये बात हमें समझ में आई। निम्नलिखित में से किसने विषाणु की खोज की? विषाणु की खोज किसने की? मेयर ने, पाश्चर ने, Ivanovasky ने। सबको पता है कि इसकी जो वायरस की खोज है वो Ivanovasky ने की थी। विषाणु प्रोटीन और nucleic acid के बने होते हैं। विषाणु सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी होते हैं। मतलब ये जो है living का भी कैरेक्टर इसमें होता है और non living का। मतलब अगर ये non living थिंग में रहते हैं, non living थिंग में रहते हैं, जैसे सॉइल में रहे या सरफेस पे रहे, तो वो नॉन मतलब एक प्रोटीन कण या ऐसा बिहेव non living थिंग की तरह बिहेव इनका रहता है। लेकिन अगर ये living में आ जाते हैं, किसी बैक्टीरिया पर आ गए, प्लांट पर आ गए या एनिमल सेल पर आ गए, तो वो इनमें रिप्रोडक्शन होने लगता है, मल्टीप्लिकेशन करते हैं और सजीवों जैसा लक्षण आने लगता है। तो इनको ना तो ये पूरी तरह सजीव का लक्षण इसमें आता है, ना ही तो पूरी तरह ये non living होते हैं। ये दोनों के बीच की कड़ी होते हैं, non living से living की तरफ ये जा रहे होते हैं। मतलब कुछ कैरेक्टर इनका non living का है और कुछ कैरेक्टर living का है। तो और इसकी खोज किसने की थी? Ivanovasky ने। जब एक विषाणु जीवाणु पर आक्रमण करता है, जीवाणु पर, बैक्टीरिया पर आक्रमण हो रहा है, ये ध्यान देना है, तब परपोषी में प्रवेश करने वाला पदार्थ क्या है? तो जब जैसे ये जीवाणु है और ये विषाणु आक्रमण कर रहा है, कोई भी विषाणु आक्रमण कर रहा है, तो इसके अंदर जो बैक्टीरिया है उसके अंदर क्या जाएगा? Which when a virus attack the bacterium, the material that enters the host cell. Host cell में क्या जाएगा और होस्ट सेल तब जब बैक्टीरिया है, तो इसका आंसर क्या होगा? प्रोटीन कोट जाएगा, nucleic acid जाएगा, बोथ है nucleic acid और प्रोटीन जाएगा, या नन ऑफ these, कुछ भी नहीं जाएगा। तो जब किसी में कम से कम और इम्पोर्टेंट चीज़ जाता है होस्ट सेल में, तो जाहिर सी बात है, और बैक्टीरिया भी छोटा है, और तो इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है किसी भी वायरस का? nucleic acid है, तो nucleic acid जाएगा, प्रोटीन कोट क्या हो जाएगा, बाहर ही रह जाएगा। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? प्रोटीन परत, सॉरी, तो इसमें कौन सा पदार्थ जाएगा? इसमें nucleic acid जाएगा, न्यूक्लिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, सबसे सूक्ष्म प्रोटीन युक्त संक्रमण करने वाला कण कहलाता है। सस smallest protein proteinaceous infectious particles is known as. सबसे छोटा प्रोटीन प्रोटीन युक्त इन्फेक्शन करने वाले जो पार्टिकल हैं उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन क्या है? प्रियॉन्स, विषाणु, विषाणुभ, जीवाणु। प्रायोन्स, वायरस, वायरॉइड्स, bacteriophage. तो इसका आंसर क्या हो सकता है? प्रोटीन युक्त है तो प्रोटीन युक्त कौन है? प्रायोन्स। प्रियॉन्स सूक्ष्मतम प्रोटीन युक्त संक्रमणकारी कण है। वायराइड्स, वायराइड्स हम पढ़ चुके हैं। वायराइड्स क्या है? ये ऐसा वायरस है जिसमें आरएनए होता है, ये संक्रमणकारी कण होते हैं। तो जिसमें आरएनए होता है वो विषाणु है, जिसमें प्रोटीन होता है सिर्फ और सिर्फ वो प्रायो प्रियॉन्स है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? A, prions. Coliphage five X one seventy four में होता है, क्या होता है? Double standard RNA, double standard DNA, single standard RNA, single standard DNA. तो कॉलीफेज एक्स फाइव एक्स एक सौ चौहत्तर जो bacteriophage virus है, यह एक कैसा है? bacteriophage virus, मतलब ये अटैक किस पर करेगा? बैक्टीरिया पर करता है। कौन? Coliphage five X one seventy four bacteriophage virus है और इसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है। क्या होता है? सिंगल स्टैंडर्ड एक सूत्री डीएनए होता है। ये क्या है? कॉलीफेज, ये bacteriophage virus है और सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए इसमें होता है। अब क्वेश्चन ये है कि फाइव एक्स एक सौ चौहत्तर विषाणु के जीनोम में बेस पेयर की संख्या कितनी है? इसको तो याद ही करना पड़ता है कि बेस पेयर की संख्या क्या है। इस पाँच हज़ार तीन सौ छियासी, five five thousand three hundred eighty six, option B. इसको हमें याद करना होता है। नग्न विषाणु है, नेक्ड वायरसेस आर, इनको क्या कहते हैं? मतलब नेक्ड कौन होगा? जब जिसमें कवरिंग नहीं होगी, ठीक है। कवरिंग मतलब प्रोटीन कोट इसमें है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या है? जेनेटिक मटेरियल। वायरस में क्या होता है कि एक क्या होता है कि एक प्रोटीन कोट होता है, उस बीच में जेनेटिक मटेरियल रहता है, तो प्रोटीन कोट है नहीं, सिर्फ और जेनेटिक मटेरियल रहा, तो ये क्या हुआ? नेक्ड हो गया।
तो इसका आंसर क्या होगा? प्रियॉन्स, वायराइड्स, वायराइड्स, वायरसाइड्स लिखा है, वायरसाइड्स, विरोसाइड्स एंड फेज विषाणु। तो इसका आंसर क्या होगा? वायराइड्स। हमने अभी वायराइड्स के बारे में पढ़ा था कि इसमें प्रोटीन का जो कोट होता है वो नहीं होता है, इसमें आरएनए का सिंगल स्टैंडर्ड होता है। अगला,
आधे ज़्यादा सब्ज़ी खा गए लेकिन।
टी फोर bacteriophage उत्पन्न किए जा सकते हैं, किसमें होता है? T four bacteriophage can be grown.
पाँच बजे पैक करूँगा।
T four bacteriophage उत्पन्न किए जा सकते हैं आंतरिक जीवाणु ई कोलाई में, कृत्रिम संवर्धन माध्यम में, दोनों में, किसी में नहीं। In the colon bacterium E coli, in the artificial treatment medium, both of these, none of this. तो इसका आंसर क्या होगा? टी फोर bacteriophage virus किसमें, किससे उत्पन्न किए जा सकते हैं, किसमें होंगे? टी फोर bacteriophage उत्पन्न किए जा सकते हैं। तो इसका आंसर होगा in the colon bacterium E coli. किसमें? आंतरिक जीवाणुओं के ई कोलाई में T four bacteria bacteriophage virus को उत्पन्न किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, विरियन का अर्थ क्या है? हमने, हमने क्या देखा? विरोसाइड देखा, वायराइड्स देखा और प्रियॉन्स देखा। अब है बारी विरियन। विरियन क्या होता है? क्या है विरियन? ऑप्शन है capsid of virus, capsid of virus, complete form of a virus, nucleic acid of virus, dead virus. क्या होगा इसका आंसर? क्या है ये? Dead virus. Virion क्या है? डेड virus है। एक अक्रिय virus को विरियन कहते हैं, मतलब इसमें कुछ भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ नहीं हो रही है। एक virus जीवित कोशिका के भीतर सजीव के रूप में सक्रिय रहता है, जबकि कोशिका के बाहर वह निष्क्रिय अर्थात निर्जीव रूप में रहता है। मतलब वि, वि, किसी भी virus को विरियन कब कहा जाता है? जब वो non living थिंग के पास रहता है। तो जब non living सरफेस पर या रहता है तो वो non living की तरह बिहेव करता है, लेकिन जब वो living बॉडी में जाता है, प्लांट या एनी सेल में, तब वो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ शो करता है। तो उसमें रिप्रोडक्शन होगा। और जब ये सरफेस पर है, सॉइल पर है या non living things, things पर है, तब वो कहा जा रहा है डेड virus. जाहिर सी बात वो डेड की तरह बिहेव कर रहा है, कोई एक्टिविटी उसके अंदर नहीं हो, नहीं हो रही है, तब उस समय उस virus को विरियन बोलते हैं, ना कि virus. क्या बोलेंगे? विरियन। विरियन किस कंडीशन में? जब वो डेड जैसा बिहेव कर रहा है।
प्रियॉन्स कब बोलेंगे? जब प्रोटीन कोट हो रहेगा, जेनेटिक मटेरियल नहीं रहेगा। विरॉइड्स कब कहेंगे? जब सिर्फ जेनेटिक मटेरियल आरएनए आरएनए रहेगा और प्रोटीन कोट नहीं रहेगा, तब उसको कहेंगे विरॉइड्स। ये कुछ टर्म के डिफ्रेंसिएशन है। अगला क्वेश्चन है, एड्स अथवा एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम उत्पन्न किए जाते हैं जीवाणु द्वारा, कवक बीजाणु द्वारा, परागकण द्वारा, विषाणु H L T V third या एल ए वी या ए आर वी सेकेंड द्वारा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा virus H L T V third R L A V R A R V second. AIDS virus से होने वाला रोग है ये। क्या होता है एड्स वायरस से? HIV होता है। इसको H L T V third या एल ए वी या ए आर वी सेकेंड द्वारा उत्पन्न होता है। यह वायरस इम्यून सिस्टम की कोशिकाएँ के कोशिकाओं जैसे टी लिम्फोसाइट, जो टी लिम्फोसाइट है उसको नष्ट कर देता है और इससे जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो कमज़ोर हो जाती है। टी लिम्फोसाइट टी लिम्फोसाइट को ये क्या करता है? नष्ट कर देता है। तो इससे प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, रेजिस्टेंस पावर कम हो जाती है, जिससे कुछ भी बीमारी होती है, कुछ भी हल्का सा भी इन्फेक्शन होता है तो वो बीमारी उस व्यक्ति को हो जाती है जिसको HIV virus, जिसको एड्स हुआ रहता है। अगला क्वेश्चन यही है, इसका आंसर होगा डी वाला। निम्न में से किस विषाणु में सूचना प्रवाह उल्टा अर्थात आरएनए से डीएनए, सूचना प्रवाह का हमेशा किस दिशा से होता है? डीएनए से आरएनए की तरफ होता है, डीएनए से आरएनए की तरफ होता है सूचना का प्रवाह। अब सूचना प्रवाह उल्टा हो रहा है, मतलब आरएनए से डीएनए की तरफ, तो वो किसमें होता है? TMV में, रियो वायरस में, HIV में या सब में होता है? इसका आंसर क्या होगा? क्या हो सकता है? TMV, HIV, इसका आंसर होगा HIV। HIV क्या होता है कि एक जटिल आवरण युक्त रेट्रोवायरस है। रेट्रोवायरस क्या होता है? जिसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो आरएनए और सिंगल स्टैंडर्ड है। तो HIV एक जटिल आवरण युक्त और आवरण भी है, आवरण युक्त रेट्रोवायरस है। इसमें प्रतिवर्ती transcriptase enzyme, reverse transcriptase enzyme की उपस्थिति के कारण सूचना प्रवाह उल्टा हो जाता है, अर्थात आरएनए से डीएनए की तरफ होता है। क्यों? क्योंकि रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम इसमें पाया जाता है। किसमें? HIV में। तो इसका आंसर क्या होगा? जिसमें कि पूछा गया है कि जो सूचना प्रवाह है वो आरएनए से डीएनए की तरफ है, तो ये होता है HIV में।
एक जीवाणु भोजी में होता है, bacteriophage में क्या होता है ये पूछा गया है। रिबो nucleic acid, protein और nucleic acid, carbon and nitrogen, केवल प्रोटीन है। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रोटीन और nucleic acid. जो bacteriophage virus है उसका कुछ स्ट्रक्चर ऐसे होता है, ये जेनेटिक मटेरियल होता है। तो bacteriophage virus में प्रोटीन कोट भी है और nucleic acid भी होता है। तो इसका आंसर होगा सी। HIV जैसे रेट्रोवायरस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? DNA polymerase, RNA polymerase, DNA ligase, reverse transcriptase. तो इसमें क्या पाया जाएगा? HIV क्या है? रेट्रोवायरस है और इसमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अभी हमने देखा इसमें एंजाइम पाया जाएगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसी एंजाइम की वजह से जो, जो सूचना है, जो मैसेज है, वो उल्टी दिशा में जाता है आरएनए टू डीएनए। किसकी वजह से? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की वजह से, और जो कि HIV virus में पाया जाता है। पादप विषाणु जिसमें डीएनए पाया जाता है वह क्या है? जिसमें डीएनए पाया जाता है Caulimovirus, tobacco mosaic virus, potato mosaic virus, Powl's virus. Caulimovirus Caulimoviridae कुल का जीनस है। यह मुख्यतः पौधों को संक्रमित करता है। इसमें डीएनए का दोहरा डबल स्टैंडर्ड डीएनए पाया जाता है। इसके अंतर्गत आने वाले प्रमुख virus cauliflower mosaic virus होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? Caulimo virus. Caulimo virus Caulimoviridae कुल का है और यह पौधों को संक्रमित करता है, मतलब प्लांट virus है। कॉलिमो virus क्या है? प्लांट virus जिसमें डीएनए पाया जाता है। ऐसा प्लांट virus, plant virus में हमेशा ये देखा गया है कि क्या पाया जाता है? आरएनए पाया जाता है। लेकिन कॉलिमो virus है जिसमें क्या पाया जा रहा है? डीएनए पाया जा रहा है। और ये जो होता है ये पौधों को संक्रमित करता है। और डीएनए कैसा है? डबल स्टैंडर्ड है। इसका जो डीएनए है वो डबल स्टैंडर्ड डीएनए इसमें पाया जाता है। और इसका जो किस प्लांट पे अटैक करता है ये? कॉलीफ्लावर मोज़ेक virus पर भी ये कॉलीफ्लावर मोज़ेक virus है इसका प्रमुख virus. अगला, virus का कैप्सिड किसका बना होता है? Capsid cellulose, mucoprotein, protein, starch. हमेशा बताया गया है कि जो कैप्सूल है इसका, जो कैप्सिड है, वो जो आवरण है इसका virus का, ये किसका बना होगा? प्रोटीन का virus, प्रोटीन का आवरण जो कवरिंग है वो प्रोटीन की है। अगला क्वेश्चन, प्रियॉन्स क्या है?
प्रियॉन्स क्या है? Infectious protein, infectious DNA, infectious RNA, infectious Z DNA. Prions अभी हमने देखा था प्रियॉन्स, प्री से याद कर सकते हैं प्रोटीन, तो ये क्या है? और चूंकि वायरस है तो संक्रामक होगा ही, तो संक्रामक प्रोटीन है ये, इन्फेक्शियस प्रोटीन होता है। ये सूक्ष्मतम प्रोटीन युक्त रोग को उत्पन्न करने की इसमें क्षमता होती है। इनका संश्लेषण मस्तिष्क की कोशिकाओं के जीनों में उपस्थित जीनों के नियंत्रण से होता है। जैसे mad cow disease, mad cow जो डिजीज़ होती है, मैड काउ डिजीज़, ये किससे होती है? ये किससे होती है? प्रियॉन से होती है। और मनुष्यों में हंसी रोग अर्थात लॉफिंग डिजीज़, और इनको कुरु डिजीज़ भी कहते हैं, डिमेंशिया, कंपनशील लकवा जो होता है या पार्किंसन डिजीज़ कहा जाता है, ये सब किसमें से होते हैं? प्रियॉन्स से होते हैं। प्रियॉन्स आधारित रोगों पर रिसर्च के लिए उन्नीस सौ छिहत्तर में डीसी गजडूसेक, गजडूसेक को नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। प्रियॉन शब्द की खोज अठारह सौ बयासी में स्टैनले बी प्रुसिनर ने किया था और इसी के नाम पर प्रियॉन्स रखा गया। प्रियॉन्स पर रिसर्च के लिए प्रुसिनर को वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो इतनी जानकारी थी क्या प्रियॉन्स की जो है, जो डिजीज़ होती है वो क्या है? जो मैड काउ डिजीज़ है वो होता है, मनुष्य में हंसी आती है उसको कुरु डिजीज़ भी कहते हैं, डायमेंशिया होता है और पार्किंसन डिजीज़, इन सब का जो कारण होता है वो क्या है? प्रियॉन्स है। इसकी खोज किसने की थी? डीसी, डीसी गजडूसेक ने की थी और इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला है। और इसकी जो शब्द की खोज की थी Stanley B, Stanley B Prusiner 1982 में, इनको भी नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1997 में। तो ये खोज थी, बहुत इंपॉर्टेंट खोज थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन विषाणुओं के लिए उपयुक्त है? इनमें अपना उपापचयी तंत्र होता है, इनमें डीएनए एवं आरएनए पाया जाता है, ये फैकल्टेटिव वैकल्पिक परजीवी होते हैं, ये आसानी से प्रतिजैविकी से नष्ट हो जाते हैं। They have their own metabolic system, metabolic system तो होता ही नहीं। They contain either DNA or RNA, इनका अपना तो नहीं होता है। Contain DNA और RNA, they are facultative parasites, they are readily killed by antibiotics. By antibiotics से तो बैक्टीरिया किल होते हैं, वायरस नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? Appropriate answer is, correct answer is इनमें डीएनए या आरएनए होता है। इनमें डीएनए, सेकंड ऑप्शन, इनमें डीएनए या फिर आरएनए पाया जाता है। वायरस को सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी माना जाता है। इनमें अपना उपापचयी तंत्र मेटाबॉलिक सिस्टम नहीं होता है, अतः इन्हें प्रतिजैविकी जब मेटाबॉलिक सिस्टम ही नहीं है तो एंटीबायोटिक्स द्वारा नष्ट भी नहीं किए जा सकते। अविकल्पी परजीवी होते हैं। वायरस में डीएनए तथा आरएनए में से केवल एक nucleic acid पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसमें केवल एक प्रकार का nucleic acid पाया जाता है? जीवाणु में, कवक में, वायरस में, एक्टिनोमाइसिटीज में। किसमें? वायरस में। वायरस में केवल एक प्रकार का nucleic acid पाया जाता है। ओनली वन, चाहे डीएनए होगा चाहे फिर आरएनए होगा। हाइड्रोफोबिया उत्पन्न होता है। हाइड्रो मतलब होता है पानी, फोबिया मतलब डर। जिस ऐसी डिजीज जिसमें क्या हो, पानी से डर लगे, वो किससे उत्पन्न होगा? जीवाणु द्वारा, विषाणु द्वारा, कवक द्वारा, प्रोटोजोआ द्वारा। तो इसका आंसर होगा वायरस द्वारा। वायरस द्वारा हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है, जो कि कुत्ते या इस तरह के बंदर, इन सभी के जन, जंगली जानवरों के काटने से होता है। मेनली इसको कुत्ते के काटने से जाना जाता है और इसे रेबीज़ वायरस भी कहा जाता है, पागल कुत्ते के काटने से। इनमें से कौन सी बीमारी बैक्टीरिया जन्य नहीं है? ट्यूबरकुलोसिस, पोलियो, लिप्रोसी, ये सभी। तो ट्यूबरकुलोसिस, लिप्रोसी, ये सब क्या है? बैक्टीरियल है। पोलियो जो है ये वायरल है। पोलियो एक संक्रामक रोग है जो कि पोलियोमाइसिटीज, पोलियोमाई मा, माइलाइटिस विषाणु द्वारा होता है। इनमें रोग कारक जीव का संचारण जो इन्फेक्शन फैलता है वो दूषित भोजन अथवा जल से होता है, जो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। यह विषाणु ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में पहुंचकर तंत्रिका ऊतकों को नष्ट कर देता है। इसके परिणाम स्वरूप मस्तिष्क पेशियों को कार्य करने का जो निर्देश देता है उसे तंत्रिकाएं उन तक पहुंचाने में अक्षम हो जाती हैं, मतलब पहुंचा ही नहीं पाती हैं और पक्षाघात पैरालिसिस हो जाता है। पोलियो बीमारी मुख्यतः बच्चों को प्रभावित करती है और इसके बचाए बचाव के टीके भी लगाए जाते हैं। ये हम लोग जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि इसके टीके आ गए हैं और इससे बचा जा सकता है। bacteriophage जो संक्रमण के कुछ ही समय में विषाणु जीवाणु का संलयन कर देता है कहलाता है। Bacteriophage that lyse the bacterial cell shortly after infection are termed as, इनको क्या कहा जाता है? जीवाणु में पहुंचकर जीनोम के भविष्य के आधार पर फेज वायरस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है विरुलेंट, एक होता है टेम्परेट। ठीक है, तो ये किसमें होता है?
सिस्टमिक, इम्यून, विरुलेंट, संयमी, टेम्परेट, प्रणालीगत प्रतिरक्षी। तो इसका आंसर होगा विरुलेंट। इसका आंसर क्या है? विरुलेंट। जीवाणु में जब ये पहुँच जाते हैं, जीनोम के भविष्य के आधार पर फेज दो वायरस के हो जाते हैं, एक होता है विरुलेंट और दूसरा होता है टेम्परेट। तो जिन जीवाणु पोस्ट होस्ट, होस्ट में फेज जीनोम उग्र होता है उन्हें लिटिक जीवाणु कहते हैं। इनमें पहुँचते ही फेज जीनोम के बारंबार द्विगुणन से फेज जीनोम की कई प्रतिलिपियां बन जाती है, जिसके फलस्वरूप संलयनी जीवाणु शीघ्र ही फटकर समाप्त हो जाता है। जब हम लोग बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन देखेंगे और different types of bacteria virus को पढ़ेंगे तो उसमें हम इसको देखेंगे। तो अभी फ़िलहाल इसका आंसर क्या है? bacteriophage जो संक्रमण के कुछ समय बाद ही जीवाणु का संलयन फ्यूजन कर देता है वो क्या है? विरुलेंट। bacteriophage virus का स्ट्रक्चर कैसा है? जैसे बेंजीन लाइक स्ट्रक्चर हेक्सागोनल ऐसे होता है, ऐसे, और इसमें बीच में क्या होता है? बैक्टीरिया होता है, सॉरी nucleic acid होता है। और जब ये जीवाणु पर अटैक करता है तो क्या जाएगा? ये कैप्सिड तो जाएगा नहीं, जाएगा क्या? सिर्फ और सिर्फ आरएनए जाएगा, प्लांट वायरस ये इसके अंदर जाएगा। एंजाइम अनुपस्थित होता है, किसमें नहीं होगा? एंजाइम नहीं होता, किसमें नहीं होता है? कवक में, स्लाइम मोल्ड में, वायरस में, बैक्टीरिया में। एंजाइम सिर्फ और सिर्फ वायरस में नहीं पाया जाता है, वायरस में एंजाइम नहीं पाया जाता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम पाया जाता है HIV virus में, HIV में, HIV में पाया जाता है, जिससे क्या होता है कि जो वो है, जो मैसेज है वो उल्टी दिशा में जाता है आरएनए से डीएनए की तरफ। वैसे क्या होता है कि इनमें जो वायरस होते हैं उनमें कोई भी प्रकार का एंजाइम नहीं पाया जाता है, वायरस में एंजाइम नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायराइड्स होते हैं। वायराइड्स क्या होते हैं? अभी हमने पढ़ा था, संक्रामक प्रोटीन को प्रियॉन्स बोलते हैं। संक्रामक न्यूक्लियोप्रोटीन सिर्फ न्यूक्लियोप्रोटीन है। संक्रामक न्यूक्लिक अम्ल, उपर्युक्त सभी, सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इन्फेक्शियस nucleic acid, nucleoprotein नहीं, न्यूक्लिक अम्ल। सिर्फ, सिर्फ क्या होगा? न्यूक्लिक अम्ल है अगर संक्रामक है तो ये क्या होगा? वायराइड्स।
म्यूटेशन की क्रिया विषाणु में सर्वप्रथम देखी गई थी, मतलब किसने देखी थी? Delbruck, Pasteur, Delbruck and Luria, Plotz. इसका आंसर होगा डेलबर्ग ने सबसे पहले म्यूटेशन को किसमें देखा था? Virus. वायर, वायरस में म्यूटेशन की क्रिया को सबसे पहले डेलबर्ग ने देखा था नाइनटीन हंड्रेड, 1938 में सबसे पहले डेलबर्ग ने देखा था म्यूटेशन को किसमें? वायरस में। डीएनए का एक हरा स्तर पाया जाता है। डीएनए का एक हरा स्तर पाया जाता है किसमें? Reovirus, E coli, lambda phage, phi X एक सौ चौहत्तर वायरस। तो इसका आंसर होगा फाइव एक्स एक सौ चौहत्तर, वन सेवेंटी फोर। इसमें डीएनए होता है और डीएनए का एक हरा स्तर, एक हरा गुणसूत्र, सिंगल स्टैंडर्ड बोलते हैं, एक हरा गुणसूत्र नहीं कहते हैं। सिंगल डीएनए का एक हरा स्टैंडर्ड, डबल स्टैंडर्ड होते हैं डीएनए, तो इसमें एक हरा स्टैंडर्ड, सिंगल स्टैंडर्ड पाया जाता है। वायरस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया। वायरस, वायरस का मतलब होता है वेनम। वायरस से लिया गया है मतलब विषैली चीज, कोई ऐसी चीज जो हानिकारक है। तो इसका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? डी हेरेले, पाश्चर, बेंजरिक या फिर प्लोट्स द्वारा। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? पाश्चर, लुई पाश्चर ने इसकी खोज की थी, सॉरी खोज नहीं की थी, ये टर्म दिया था वायरस। वायरस शब्द जिसका अर्थ होता है क्या होता है? वेनम या पॉइजनस फ्लूइड, वेनम या फिर क्या कह सकते हैं पॉइजनस वेनम या फिर पॉइजनस फ्लूइड, पॉइजनस फ्लूइड होता है। सबसे पहले पाश्चर द्वारा ही ये टर्म दिया गया था और इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज Ivanovasky ने की थी, Ivanovasky ने, ठीक है। तो इसकी खोज जो है Ivanovasky ने की थी और ये जो टर्म वायरस है जिसका अर्थ होता है वेनम या पॉइजनस फ्लूइड, उसको वायरस ने दिया था। निम्नलिखित में से कौन सी वायरल डिजीज घरेलू पालतू जानवरों में पाई जा पाई जाती है? घरेलू पालतू जानवर, ट्यूबरकुलोसिस, न्यूमोनिया, जॉन्डिस, इनमें से कोई नहीं। तो ट्यूबरकुलोसिस घरेलू जानवर, पालतू जानवर में तो ट्यूबरकुलोसिस नहीं होता है, न्यूमोनिया भी नहीं होता है, जॉन्डिस भी नहीं होता है। तो इसका मतलब है इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं।
ये सब क्या है? वायरल, जो जानवरों में नहीं होती। अगला क्वेश्चन है, इनके द्वारा पादप विषाणु सर्वप्रथम क्रिस्टलीय रूप में पृथक किया गया, न्यूक्लियोप्रोटीन जैसा माना गया। सबसे पहले क्वेश्चन ये है कि सबसे पहले इनको क्रिस्टलाइज किसने किया था? Ivanovasky ने खोज की थी और उसके बाद लुई पाश्चर ने वायरस नाम दिया था और इसको क्रिस्टलाइज किया था स्टैनले ने। स्टैनले स्टैनले ने इसको डिस्क्राइब किया था, क्रिस्टलाइज किया था, क्रिस्टल के रूप में इसको प्राप्त किया था। W.M Stanley और किससे किया था? तंबाकू के mosaic virus TMV, tobacco mosaic virus से 1953 35 में, और इनको 1935 में ये क्रिस्टलाइज किया था इसको इन्होंने। और क्रिस्टलाइज कोई जो living थिंग है उसको तो आप क्रिस्टलाइज कर नहीं सकते हैं। ये क्रिस्टलाइजेशन ही ये बता, बताता है कि ये जो वायरस है वो non living थिंग है, मतलब वो जब डेड बॉडी या डेड चीज़ के संपर्क में आता है तो डेड जैसा बिहेव कर, क्योंकि अगर कोई भी living थिंग है उसको हम क्रिस्टलाइज नहीं कर सकते हैं। क्रिस्टलाइज किसको करेंगे? जो कि non living थिंग है, तो इसको वह सबसे पहले स्टैनले ने किया था और इसीलिए इनको 1946 में, 1946 में नोबेल प्राइज़ दिया गया था। और ये किया किससे था? TMV जो टोबैको मोज़ेक वायरस है, जो तंबाकू की पत्ती होती है उस पर एक डिजीज़ होता है, चितकबरे जैसा हो जाता है, तो उसको इन्होंने किया था। वायरस सजीव नहीं वरन, और इसी से पता चलता है कि वायरस सजीव नहीं बल्कि क्या है, निर्जीव कण है जो सजीव कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं या सजीव पदार्थ के संयोजन में भाग लेते हैं वाले कण होते हैं। न्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन के बने होते हैं। इनकी आनुवांशिक सामग्री एक सूत्री आरएनए भी हो सकता है और डीएनए भी। मेनली प्लांट वायरस की बात होती है तो हम आरएनए कहेंगे, वो भी सिंगल स्टैंडर्ड। ओके, TMV की आनुवांशिक सामग्री क्या है, मतलब जेनेटिक मटेरियल इसका क्या है। TMV क्या है अभी हमने देखा, ये प्लांट वायरस है। तो प्लांट वायरस में लगभग सभी में कॉलिमो वायरस को अगर छोड़ दिया जाए कि जो कि कलीफ्लावर पे अटैक करता है, तो उसको अगर छोड़ दिया जाए तो हम सभी को लगभग क्या करेंगे, आरएनए, उसमें जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है किसमें, प्लांट वायरस में। विषाणु को सर्वप्रथम क्रिस्टल रूप में प्राप्त करने का श्रेय जाता है, अभी हमने इसको देखा है, विषाणु को सर्वप्रथम क्रिस्टल रूप में प्राप्त करने का श्रेय जाता है किसमें? लुई पाश्चर, यस ल्यूरिया को, Ivanovasky को, W M Stanley, W M Stanley. तो इसका आंसर क्या होगा? स्टैनले ने किया था। कब किया था? 1935 में। और प्लांट का नाम क्या था? TMV था। और इनको नोबेल प्राइज़ कब मिला था? नोबेल प्राइज़, नोबेल प्राइज़ कब किया मिला? नोबेल प्राइज़ क्यों मिला? क्योंकि उन्होंने बताया कि ये जो है, ये एक ऐसा निर्जीव चीज़ जो कि सजीवों पर इन्फेक्शन, इन्फेक्शन फैलाता है और non living पार्टिकल है और इन्फेक्शियस है, पॉइजनस है और उसका जो जेनेटिक मटेरियल है जब living थिंग में जाता है तो आरएनए है। तो ये सब चीज़ें जो है पता चली। इनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1946, 1946 में, क्योंकि इस पहली बार पता चला था कि ये सजीव निर्जीव मतलब निर्जीवों जैसा निर्जीव कण है, सजीव नहीं बल्कि निर्जीव भी है, निर्जीव कण है। W.M Stanley. चेचक का कारण है वेरियोला, एडीज, कॉक्सिएला, फ्रेंसेला। चेचक का कारण है मतलब चेचक किससे होता है? तो स्मॉल पॉक्स, चेचक, ये वेरियोला वायरस के कारण होता है। किससे होता है? वेरियोला वायरस, स्मॉल पॉक्स, इसको स्मॉल पॉक्स भी कहते हैं चेचक को। दाने निकल आते हैं और लगभग एक हफ्ते के बाद, एक हफ्ते तक इनका लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। Double standard RNA is found in, double standard द्विस्तंभी आरएनए किसमें पाया जाता है? Small pox, tobacco mosaic virus, tobacco mosaic virus, plant virus, single standard RNA, small pox, animal virus है। तो इसमें क्या होगा? अमूमन क्या होता है? Single standard DNA. Influenza virus, उन ट्यूमर, तो होगा क्या? आरएनए की बात हो रही है, उन ट्यूमर वायरस, उन ट्यूमर वायरस, उन ट्यूमर वायरस एक अकशेरुकी और पादप विषाणु है, इनवर्टिब्रेट एंड प्लांट वायरस है वुंड ट्यूमर वायरस। यह संयुक्त राज्य अमेरिका में पाया जाता है। यह फाइटोरियो वायरस वंश एवं रियोविरिडी परिवार से संबंधित है। इसके जीनोम में लगभग, लगभग कितने?
पच्चीस हज़ार बेस पेयर होते हैं। पच्चीस पच्चीस हज़ार बेस पेयर पाए जाते हैं। फाइव एक्स एक सौ चौहत्तर में कितने थे? ये आप बताइए कमेंट करके। इसके पहले ही हमने पढ़ा है। इसका आनुवंशिक पदार्थ द्विस्तंभीय आरएनए, डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। इसका जेनेटिक मटेरियल जो है वो डबल स्टैंडर्ड क्या है? डबल स्टैंडर्ड आरएनए है। इसका जो जेनेटिक मटेरियल है। स्मॉल पॉक्स वायरस में, स्मॉल पॉक्स वायरस में double standard DNA. Small pox क्या है? एनिमल को अटैक करने वाला है, तो स्मॉल पॉक्स वायरस में डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। Tobacco mosaic virus plant virus है और इसमें क्या होगा? सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। और इन्फ्लुएंजा वायरस भी क्या है? इन्फ्लुएंजा वायरस भी सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है। तो इसका आंसर क्या है? उन ट्यूमर, क्योंकि इसमें क्या हो जा रहा है? डबल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जा रहा है। डबल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जा रहा है। स्मॉल पॉक्स में क्या है? डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। इसमें क्या है? डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। इसमें आरएनए है, इसमें भी आरएनए है, लेकिन स्टैंडर्ड कैसा है? Single single. नीली हरी शैवाल पर परजीवी वायरस कहा जाता है। The virus parasiting parasitizing parasitizing the members of blue green algae are known as. नीली हरी शैवाल पर परजीवी वायरस कहा जाता है। मतलब ब्लू ग्रीन एल्गी पर जो अटैक करने वाला वायरस है उसको क्या कहा जाता है? बहुत सा सरल है क्योंकि इसके जो दिया गया ऑप्शन, इसमें नाम लेमडा फेज, bacteriophage, बैक्टीरिया पे अटैक करने वाला, ठीक, और कॉलीफेज इसको हमने देखा था, ये क्या है? प्लांट वायरस है और इसमें डीएनए डीएनए जेनेटिक मटेरियल है। और ये क्या है? साइनोफेज। साइनो, साइनो का मतलब ये है साइनोफाइसी से लिया गया है। साइनोफेज, साइनोफाइसी से लिया गया है। साइनोफेज पर, साइनोफाइसी पर अटैक करने वाला साइनोफेज हुआ। और साइनोफेज क्या है? ब्लू ग्रीन। साइनोफाइसी क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी है। तो इसका ऑप्शन यही होगा। तो इतना लगभग हमने 45 क्वेश्चन कवर किए जो कि वायरस से संबंधित थे। कल हम लोग बैक्टीरिया के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। Thank you and jaihind.